भारत के स्टार जेवलिन थ्रोअर Neeraj Chopra ने बुधवार को Federation Cup 2024 में 82.27 मीटर के थ्रो के साथ मेंस जेवलिन थ्रो इवेंट में गोल्ड मेडल जीता, जबकि डीपी मनू, जो पहले 3 राउंड में लीड कर रहे थे, वे अपने आखिरी प्रयास में फाउल के बाद 82.06 मीटर के थ्रो के साथ दूसरे स्थान पर रहे। उत्तम पाटिल 78.39 मीटर के थ्रो के साथ तीसरे स्थान पर रहे। नीरज ने कुछ दिन पहले दोहा डायमंड लीग में सिल्वर मेडल के साथ अपने सीजन की शुरुआत की थी। बता दें कि 3 साल बाद Neeraj Chopra की भारतीय धरती पर जेवलिन थ्रो के किसी इवेंट में पहली उपस्थिति थी। इससे पहले स्टार जेवलिन खिलाड़ी पिछली बार घरेलू टूर्नामेंट में मार्च 2021 में Federation Cup में खेले थे। T20 world cup 2024 से पहले नेपाल की टीम के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है। दरअसल टीम के पूर्व कप्तान और स्टार लेग स्पिनर खिलाड़ी संदीप लामिछाने को यौन शोषण के मामले में मिली सजा से बरी कर दिया गया है। ऐसे में अब उनके आगामी वर्ल्ड कप में खेलने का रास्ता साफ हो गया है, क्योंकि क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ नेपाल ने हाईकोर्ट के फैसले के बाद संदीप को T20 world cup के लिए नेपाल टीम में शामिल करने का फैसला किया है। बता दें कि संदीप को रेस केस में दोषी पाए जाने के बाद काठमांडू जिला अदालत ने उन्हें 8 साल जेल की सजा सुनाने के साथ ही 5 लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया था। इसके चलते उन्हें नेपाल के कप्तान पद से सस्पेंड भी कर दिया गया था। सनराइजर्स हैदराबाद के स्टार खिलाड़ी एडेन मार्करम का मानना है कि आईपीएल में अभिषेक शर्मा के बेहतरीन फॉर्म से उन्हें भविष्य में भारत के लिए खेलने में मदद मिलेगी। आईपीएल के मौजूदा सीजन में 200 के ऊपर के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करते हुए अभिषेक ने 12 मैचों में 401 रन बनाए हैं। दक्षिण अफ्रीका के कप्तान मार्करम ने पीटीआई से कहा, अभिषेक ने इस सीजन में शानदार प्रदर्शन किया है। उन्होंने पिछले सीजन में भी सकारात्मक संकेत दिए थे और इस सीजन के अपने प्रदर्शन से वे भविष्य में भारत के लिए खेल सकेंगे।